Hello everyone, welcome to Uniraj techno. चलिए शुरू करते हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं आपके जो पीटीटी विभाग यानी कि पीटीटी जो शिक्षा विभाग है वो सोया हुआ है, वो किस तरीके से सोया हुआ है, क्या गलती कर दी है, क्यों स्टूडेंटों को जो है परेशान कर रहा है, तो इन सब के बारे में डिटेल से हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना किसी स्किप किए एंड तक देख लेना और साथ में अगर आप चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं जो पीटीटी विभाग पीटीटी विभाग के द्वारा रिफंड की प्रोसेस की जो है नोटिफिकेशन जारी किया गया था, लेकिन वो 21 तारीख से और जो है 27 तारीख के बीच में था, ठीक है। तो ये दोनों कैंसिल हो चुके हैं, ठीक है। उसके बाद में इन्होंने जो है लाइन डाली थी कि एक नगर पालिका न्यायपालिका के द्वारा बंद किया हुआ है, तो वो जैसे ही होगा तो शाम तक जारी हो सकता है। उसके बाद में वो हटा के इन्होंने एक और लाइन डाल दी ये कि प्रवेश प्रक्रिया पूर्ण हो चुकी है, अतः कार्यालय से प्रवेश संबंधी कोई संपर्क ना करे और फिर फीस रिफंड हेतु आवेदन प्रक्रिया शीघ्र शुरू की जा रही है। इनका ये शीघ्र तीन दिन हो चुके हैं अब तक, लगभग लगभग समथिंग समथिंग तीन दिन में अभी तक इनका जो है कोई शीघ्र नहीं हुआ है। तीन दिन हो गए, तीन दिन से अभी तक कोई शीघ्र हुआ नहीं है, ठीक है। बिल्कुल अब इन्हें जो है बच्चों को पागल बना रहे हैं। साथ में यदि ये देखो, साथ में यदि इन्होंने जो हेल्पलाइन नंबर दे रखे हैं, हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर रहे हैं अपन, ठीक है, दोनों ये तीनों जो भी हेल्पलाइन नंबर है, तो इनका फ़ोन स्विच ऑफ आ रहा है क्योंकि ये उठाते हैं नहीं है। ईमेल भेज दिए, ईमेल पे कोई रिप्लाई नहीं कर रहा है, ठीक है। इस हिसाब से आप समझ सकते हो कि जो शिक्षा विभाग है पूरी तरीके से सोया हुआ है, आपके रिफंड को लेके पूरी तरीके से सोया हुआ है, ठीक है। अभी तक रिफंड को लेके इन्होंने कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है, अभी तक कर देनी चाहिए क्योंकि सेशन लेट हो रहा है, ठीक है। पर अभी तक इन्होंने रिफंड को लेके कोई कदम नहीं उठाया है। ओके, अब आज आज का और वेट कर लेते हैं हम तीस तारीख तक। यदि आज शाम तक कुछ नोटिफिकेशन वगैरह जारी नहीं होता है तो फिर अपन ट्विटर पे ट्वीट करेंगे, ठीक है। तो इसको जो है सपोर्ट कर देना और साथ में हम whatsapp group plus Telegram group का जो है लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो वो भी ज्वाइन कर लेना। जैसे ही अपन ट्विटर पे कैंपेन वगैरह चलाएंगे तो उसमें आप सपोर्ट करें, ठीक है। मिलते हैं किसी एक और न्यू वीडियो में। और अपने किसी भी जो साथी है जो जिनके पास रिफंड अभी तक प्रक्रिया वो भी समस्या से जूझ रहे हैं तो उन तक हमारी वीडियो ये शेयर कर देना। मिलते हैं किसी एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।